बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम DAWN CHILDREN ACADEMY. Student, आज मैं आपको उर्दू पढ़ाऊँगी तीसरी जमात के लिए। स्टूडेंट्स, अपना पेज नंबर 47 खोलिए। नज़्म है सुबह सवेरे उठना। सवेरे जो कल आँख मेरी खुली, अजब थी बहार और अजब सैर थी। यही जी में आई कि बाहर निकल, टहलता टहलता ज़रा बाग चल। छड़ी हाथ में लेके घर से चला और एक बाग का सीधा रास्ता लिया। वहाँ और ही जाके देखी बहार, दरख्तों की थी हर तरफ एक कतार। कहीं है चमेली, कहीं मोतिया, गुलाब और गेंदा कहीं है खिला। खिले फूल हैं इस कदर जा बजा कि खुशबू से है बाग महका हुआ। हर एक फूल का एक नया रंग है, हर एक पेड़ का एक नया ढंग है। सवेरे ही उठेगा जो आदमी, रहेगा वो दिन भर हँसी और खुशी। ना आएगी सुस्ती कभी नाम को, करेगा खुशी से हर एक काम को। रहेगा वो बीमारियों से बचा, ये है सौ दवाओं से बढ़कर दवा। स्टूडेंट्स, सुबह सवेरे उठना बहुत अच्छी बात है। इस नज़्म में यही बताया गया है कि सुबह की बहारें क्या होती हैं। कल जो मेरी आँख सुबह ही खुली तो मेरे जी में आया कि बाहर निकलूं और टहलूं। टहलता टहलता मैं बाग में जा पहुंचा। छड़ी हाथ में लेकर घर से मैं चला था और एक बाग का रास्ता लिया था और बाग पहुंच गया। वहाँ जाकर अजब ही बहार देखी। हर तरफ दरख्तों की कतारें थीं। कहीं चमेली के फूल खिले हुए थे, कहीं मोतिया के, कहीं गुलाब खुशबू दे रहा था, कहीं गेंदा खिला हुआ था। इस कदर फूल बाग में खिले हुए थे कि पूरा बाग खुशबुओं से महका हुआ था, मुअत्तर हो रहा था। हर एक फूल में एक नया रंग, अल्लाह की शान, कुदरत नज़र आई और हर एक पेड़ का नज़ारा बड़ा ही दिलकश था। कहने का मतलब यह है, जब सुबह सुबह उठे, सुबह बाग का मंज़र बड़ा दिलकश दिखाई दे रहा था। दिल को जो राहत और ख़ुशी पहुंची वो अजब ही थी। सवेरे ही उठेगा जो आदमी, रहेगा वो दिन भर हंसी और खुशी। बच्चों, जो आदमी भी सुबह सवेरे उठता है, दिन भर हंसी खुशी रहता है, आगे बढ़ बढ़ कर हर काम करता है। ना आएगी सुस्ती कभी नाम को, करेगा खुशी से हर एक काम को। उसे ना सुस्ती आती है, हर काम दौड़ दौड़ कर खुशी खुशी हर काम को अंजाम दे रहा होता है। ऐस, ऐसे लोग कभी नाकाम नहीं होते, हमेशा कामयाब रहते हैं, आगे बढ़ते हैं, जो सुबह उठते हैं, क्योंकि वो सुस्त नहीं होते, हर वक्त काम करते हैं और काम से आदमी को कामयाबियाँ हासिल होती हैं। रहेगा वो बीमारियों से बचा, ये है सौ दवाओं से बढ़कर दवा। यानी सुबह का उठना, उससे बहुत सी बीमारियों से वो बचता है, क्योंकि सुबह उठ के वर्जिश करना चाहिए टहलना चाहिए बाग में जाकर। इस सबसे जो सेहत पे अच्छा असर पड़ता है और लोग सोते रहते हैं दिन में, बीमार रहते हैं, दवाएँ खाते रहते हैं, उसके बजाय सुबह सवेरे उठना चाहिए, टहलना चाहिए, वर्जिश करना चाहिए। इससे हर शख्स बीमारियों से बचा रहता है। सौ दवाएँ खाएँ उससे बढ़कर ये बेहतर है कि सुबह सैर को निकला जाए, टहला जाए, वर्जिश वर्जिश की जाए, उससे आदमी तंदुरुस्त और तवाना रहता है, दिन भर सुस्ती नहीं आती, हर काम खुश असलूबी से अंजाम देता है। तो बच्चों, सुबह सवेरे उठा करो, इससे हमें ये सबक मिलता है, सुबह का उठना बेहतरीन है, सुबह देर तक सोना नहीं चाहिए, सेहत के लिए ज़रूरी है, जल्दी सो, सुबह जल्दी उठो।